सीटों के साथ महराश्ट की सत्रा सीटों पर वोटिंग वी जिन पर कुल 116 उमिद्वार की किस्मत का फैसला EVM में कैद हो गया लोगसभा चुनाओ को लेकर बॉलिवूड सितारों में भी जबरदस्त जोश देखने को मिला लोगसभा चुनाओ 2019 के चौथे चरण में महराश्ट की सत्रा सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं इन सत्रा सीटों में से छे सीटें मुंबई की हैं जिन पर कुल 116 उमिद्वार मैदान में हैं मौजूदा समय में ये सभी 6 सीटें NDA के पास में हैं जिसमें 3 पर BJP और 3 पर शिवसेना का कबजा है जबकि पिछले चुनाओं में कौंग्रेस और NCP का खाता भी नहीं खुला था वही 24 तरण के चुनाओं में सुबह से ही मुंबई में बॉलिवूड स्टार्स मतदान कर रही हैं प्रियंका चोप्रा प्रियंका चोप्रा ने सुबह सुबह बूच पर पहुँच कर मतदान किया और अपनी सेल्फी ट्विटर पर अप्लोड की उर्मिला मातोंड कर मुंबई नौर्थ से कॉंग्रेस की प्रत्याशी हैं और उनकी प्रतिष्ठा इस चुनाओं में दाउं पर लगी हुई है उर्मिला ने बूथ पर पहुँच कर मतदान किया और अपनी जीत का दावा किया और मतदान जुरूर करें लोग कंतर की प्रत्याशी है आमिर खान बॉलिवूड स्टार आमिर खान बांदरा के बूथ पर वोट डालने पहुचे किरन राव वहीं आमिर खान के साथ उनकी पत्नी किरन राव ने भी मतदान किया अनुपम खेर अनुपम खेर ने भी बांदरा में अपने मताधिकार का प्रयोग किया भाघिश्री तो वही सुभए सुभए बॉलिवूड अबनेतरी भाघश्री ने भी बूत पर पहुँच कर अपने अधिकार का प्रयोग किया अजय देवगन मतदान की शुर्वात मही फिल्म स्टार अजय देवगन ने भी वोट किया काजोल वहीं अजय दियोगन के साथ उनकी पत्नी और बॉलिवूट की ब्यूटी क्वीन काजोल ने भी मतदान किया कंगना रनाओद अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए कंगना रनाओद भी खारिस्थित पोलिंग बूत पहुंची जहां लोकतंत के सबसे बड़े पर्व में शामिल हुई और वोट किया करीना कपूर फिल्म एक्ट्रेस करीना कपूर ने भी चौथे चरण में वोट डाला करीना कपूर तैमूर को लेकर वोट करने पहुंची और वोट डालने के बाद स्याही लगी उंगली दिखाई बच्चन परिवार लोगतंत के सबसे बड़े पर्व में बच्चन फैमली भी शामिल हुई और पोलिंग बूट पर पहुँचकर आमिताप बच्चन अभिशेक बच्चन और एश्वर राय ने वोट डाला फरहान अक्तर बॉलिवूड एक्टर फरहान अक्तर भी पोलिंग बूट पर वोट डालने पहुँचे वोट डालने के बाद अपनी स्याही लगी उंगली फरहान अक्तर ने भी दिखाई सल्मान खान बॉलिवूट के दवंखान ने भी मुंबई में अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया इस दोरान शेरा भी उनके साथ नजर आई इस बार के बदले सियासी समीकरण में बीजेपी शिवसेना गठबंधन को कॉंग्रेस और सीफी गठबंधन से कड़ी चुनौती मिल रही है ऐसे में अहम सवाल ये है कि 2019 में मुंबई का किंग कौन होगा ब्यूरो रिपोर्ट भारत समाचार